भारत माता की कारकम्य उपस्थित राजस्थान के आदर्णिय मुख्यमंत्री श्रिमान अशोक गहलोजी मद्द प्रदेश के गवर्णर और आदिवासी समाज के बहुत बड़े नेता श्री मंगु भाई पटेल गुजरात के मुख्यमंत्री श्री बुपेंद्र भाई पटेल मद्द प्रदेश के मुख्यमंत्री श्रिमान शिवराश्री जी चौवान मंत्री परिशत के मेरे सहयोगी श्री फगन सिंग कुलस्ते जी श्री अर्जुन मेगभाल जी विबिन संगधनों के प्रमुख व्यक्तित्व, सांसद गण, विधायक गण और मेरे पुराने मित्र आदिवासी समाज की सेवा में जिन्होंने अपना जीवन समर्पित किया है ऐसे भाई महज जी और विशाल संग्या में पधारे आये दूर सुदूर से मानगन दाम आये हुए मेरे प्यारे आदिवासी भाई और बहनों मेरे लिए खुशी की बात है कि मुझे आज फिर एक बार मानकट की इस पवित्र धरती पर आकर के सर जुकाने का उसर मिला है मुख्यमंत्री के नाते असोग जी और हम साथ-साथ काम करते रहे और असोग जी हमारी जो मुख्यमंत्रों की जमात थी है उसमें सबसे सिनियर थे सबसे सिनियर मुख्यमंत्रियों में है और अभी भी हम जो मंच में बैटे हैं उसमें भी असोग जी सिनियर मुख्यमंत्रियों में से एक है उनका यहाना इस कारका में उपत्र रहना साथियों आजहादी के अमृत महोसों में हम सभी का मांडगर धाम आना यह हम सब के लिए प्रेरख है हमारे लिए सुखद है मांगर धाम जन जातिय बीर बिरांगनाओं के तप त्याग तपस्या और देश भक्ति का प्रतिभीम है यह राजस्तान, गुजरात, मंद्रप्रदेश और महराष्टर के लोगों की साजी विरासत है परसों यहने 30 अक्तूबर को गोविन गुरुजी की पुन्निती थी थी मैं सभी देश वासियों की तरप से मैं गोविन गुरुजी को पुनह स्रद्धांजली अर्पित करता हूँ मैं गोविन गुरुजी की तप तपस्या उनके विचारों और आदर्शों को प्रणाम करता हूँ भाई और बेनों गुजरात का मुख्यमंत्री रहते हुए मानगर का जो क्षेत्र गुजरात में पड़ता है मुझे उसकी सेवा का सोभागी मिला था उसी क्षेत्र में गोविन गुरु ने अपने जीवन के अंतिम बर्ष भी बिताये थे उनकी उर्जाओं की सिक्षाएं आज भी इस मिट्टी में महसूस की जा रही है मैं विशेश रुप से हमारे कटारा एक अठकमल जी का और यहां के समाज का भी आज सर जुका करके नबन करना चाहता हूँ जब मैं पहले आता था ये पूरा बिरान शेत्र था और मैंने अग्र किया था वन महसूस के द्वारा आज मुझे इतना संतोस हुआ चाहरों तरब मुझे हरियाली नजर आ रही है आपने पूरे स्रद्धावाव से वन विकास के लिए जो काम किया है इस शेत्र को जिस प्रकार चे हरा भरा बना दिया है मैं इसके लिए यहां के सभी साथियों का रुदर से आज में अभिनन्दन करता हूँ साथियों उस शेत्र में जब विकास हुआ जब सडके बनी तो वहां के लोगों का जीवन तो बैतार हुआ ही गोविन गुरु की शिक्षाओं का भी विस्तार हुआ साथियों गोविन गुरु जैसे महान सोतंतरता सेनानी भारत की परंपराओं के भारत के आदर्शों के प्रतिनिदी थे वो किसी रियासत के राजा नहीं थे लेकिन फिर भी वो लाखों लाखों आदिवासियों के नायक थे अपने जीवन में उन्होंने अपना परिवार खो दिया लेकिन होसला कभी नहीं खोया उन्होंने हर आदिवासी को हर कमजोर गरीब और भारतवासी को अपना परिवार बनाया गोविन गुरू ने अगर आदिवासी समाज के शोषण के खिलाब अंग्रेजी हुकुमत से संगर्ष का बिगुल्फुका तो साथ ही अपने समाज की बुराईयों के खिलाब भी उन्होंने लड़ाई लड़ी थी वो एक समाज सुधारक भी थे वो एक अध्यात्विक गुरू भी थे वो एक संत भी थे वो एक लोकनेता भी थे उनके जीवन में हमें साहस शौरिय के जितने महान दर्षन होते हैं उतना ही उचा उनका दार्षनिक और बाउदिक चिंतन भी था गोविन गुरू का वो चिंतन वो बोध आज भी उनकी धुनी के रूप में मानगर धाम में अखंड रूप से पदिप्त हो रहा है और उनकी संपसभा देखे शब्द भी कितना मारमिक है संपसभा समाज के हर तपके में संप भाव प्रेदा हो इसलिए उन्होंने संपसभा के आदर्ष आज भी एक जुड़ता प्रेम और भाईचारा की प्रेणा दे रहे है उनके भगत अनुवाई आज भी भारत की आध्धात्मिक्ता को आगे बढ़ा रहे है साथियो सत्रा नमंबर उन्डिसो तेरा को मानगर में जो नर्समुहार हुआ वो अंग्रे जी हकुमत की कुरूरता की प्राकाष्टा थी एक और आज़ादी में निष्ठा रखने वाले भोले भाले आदिवासी भाई भेन तो दूसरी और दुनिया को गुलाम बनाने की सोच मानगर की इस पहड़ी पर अंग्रे जी हकुमत ने डेड़ हजार से जादा युवाओं बुजरगों महिलाओं को घेर करके उन्हें मौत के घाट उतार दिया आप कल्पना कर सकते हैं एक साथ डेड़ हजार से जादा लोगों की जधन्य हत्या करने का पाथ किया गया दुर्भाग्य से आदिवासी समाज के इस संगर्स और बलिदान को आजादी के बार लिखे गए इतिहास में जो जगह मिलनी चाहिए थी उन नहीं मिली आजादी के अमरत महोसों में आदेश उस कमी को पूरा कर रहा है आदेश उस दसकों पहले की बूल को सुधार रहा है साथियों भारत का अतीत भारत का इतिहास भारत का वर्तमान और भारत का भविश्य आदिवासी समाज के बिना पूरा नहीं होता हमारी आजादी की लड़ाई का भी पग पग इतिहास का पन्ना पन्ना आदिवासी विर्ता से भरा पड़ा है 1857 की क्रांती से भी पहले विदेशी हिकुमत के खिलाब आदिवासी समाजने संग्राम का ब्युगल फूका था 1780 अब सोची 1850 से भी पहले 1780 में संथाल में तीलका माजी के नेतरुत में दामिन सत्यागर लड़ा गया था दामिन सग्राब लड़ा गया था 1830 32 में बुदू भगत के नेतरुत में देश लर्का आंदोलन का गवाँ बना 1855 में आजादी की यही ज्वाला सिधू काना कांती के रूप में जलूठी इसी तरह भगवान बिर्षा मुंडा ने लाखो आदीवासियों में क्रांती की ज्वाला प्रज्वलित की वो बहुत कम आयू में चले गए लेकिन उनकी उर्जा उनकी देश भक्ती और उनका होसला ताना भगत आंदोलन जैसी क्रांतियों का आधार बना साथ क्यों गुलामी के शुरूवाती सदियों से लेकर बिश्वी सदि तक आप ऐसा कोई भी कालखंड नहीं देखेंगे जब आधिवासी समाज ने स्वाधिन्ता संग्राम की मशाल को थामे न रखाओ आंद्र प्रदेश में अल्नूरी सीता राम राम राजु गारू के नेत्रुतों में आधिवासी समाज ने रंपा क्रांति को एक नई धार दे दी थी और राजस्तान की धर्ती तो उससे भी बहुत पहले ही आधिवासी समाज की देशभक्ती की गवा रही है इसी धर्ती पर हमारे आधिवासी भाई बहन महाराणा प्रताप के साथ उनकी ताकत मन करके खड़े हुए थे साथियों हम आधिवासी समाज के बजिदानों के रणी है हम उनके योगदान के रणी है इस समाज के इसने प्रक्तिस से लेकर परियाबरन तक संस्कृती से लेकर परंपराव तक भारत के चरित्र को सहजा और संजोया है आज समय है कि देश इस रण के लिए इस योगदान के लिए आधिवासी समाज की सेवा कर उनका धन्यवात करे बीटे आठ वर्सों से यही भावना हमारे प्रयासों को उर्जा देती रही है आज से कुछ दिन बाद ही 15 नवंबर को भगवान बिर्सा मुंडा की जैन्ति पर देश जन जातिय गवरव दिवस मनाएगा आधिवासी समाज के अतीत और इतिहास को जन जन तक पहुँचाने के लिए आज देश भर में आधिवासी स्वतंत्रता सेनानियों को समर्पित विशेश मुझ्यम बनाए जा रहे हैं जिस भव्य विरासत से हमारी पीडिया बंचित रह रही थी वो अब उनके चिंतन का उनकी सोच का और उनकी प्रिनाव का हिस्सा बनेगी भाईयों बहनों देश में आधिवासी समाज का विस्तार और उसकी भूमी का इतनी बड़ी है कि हमें उसके लिए समर्पित भाव से काम करने की जरूरत है राजत्तान और गुजरात से लेकर पुर्वत्तर और ओडिसा तक विविदता से भरे आधिवासी समाज की सेबा के लिए आज देश स्पस्ट नितियों के साथ काम कर रहा है वन बंदू कल्यार योजना के जरिये आज जन जाती है आबादी को पानी, बिजली, शिक्षा, स्वात और रोजगार के अवसरों से जोड़ा जा रहा है आज देश में वन खेत्र भी बढ़ रहे हैं वन संपदा भी स्वरिक्षित की जा रही हैं और साथ ही आदिवासिक शेत्र डिजिटल इंडिया से भी जूड रहे है पारम पारिक कौसल के साथ साथ आदिवासि युवाओं को आतुनिक शिक्षा के भी आवसर मिले इसके लिए एक लव्य आदिवासि विध्याले भी खोले जा रहे हैं यहां इस कायरकम के बाद मैं जामुगोड़ा जा रहा हूँ जहां गोविन गुरुजी के नाम पर बनी उनिवर्सिटी के भगवे प्रशासनिक केमपस का लोकारपन करूँगा साथ क्यों आज आपके बीच आया हूँ ते एक और बात भी मेरा बताने का मन करता है आपने देखा होगा कल शाम ही मुझे अमदाबाद से उदैपूर ब्रॉड़गेज लाइन पर चलने वाली ट्रेन को हरी जंडी दिखाने का आउसर मिला है तीन सो किलोमेटर लंबी इस रेल लाइन का ब्रॉड़गेज में बदलना राजस्थान के हमारे भाई और भेहनों के लिए भी बहुत महत्वपूर है इस परिवर्तन से राजस्थान के अनेक आदिवासिक शेत्र गुजरात के आदिवासिक शेत्रों से जुड़ जाएंगे इस नई रेल लाइन से राजस्थान के टुरिजम को भी बड़ा लाब होगा यहां के आउद्यों के विकास में भी मदद मिलेगी इससे युवाओं को रोजगार की भी नई संभावना ये बड़ेगी साथियों अभी हां मानगर दाम के संपन विकास के चर्चा भी हुई है मानगर दाम के भग्व्य विस्तार की प्रबलिच्छा हम सभी में है इसके लिए राजस्तान, गुजरात, मदब देश और माहराश्च को मिलकर काम करने की आवश्यक्ता है मेरे याद चारों राज्य और सरकारों से आग रहे हैं कि इस दिशा में विस्तुत चर्चा करे एक रोड मैप तयार करे ताकि गोविन गुरुजी का इस बृति स्थल पी पूरे विश्व में अपी पहचान बनाए मुझे विश्वास है, मानगर धाम का विकास इस खेत्र को नई पीडी के लिए पेरेना का एक जागरत स्थल बनाएगा और मैं ये भी स्वाद दिलाता हूँ, क्योंकि कई दिनों से हमारी चर्चा चल रही है, जितना जल्दी, जितना जादा ख्षेत्र हम निर्धारित करेंगे तो फिर सम मिलकर के और भारत सरकार के नित्रूतों में हम इसको और अधिक विकास कर सकते हैं इसको कोई राष्टियस मारक कह सकता है, कोई संकलित विवस्ता कह सकता है, नाम तो कोई भी देगेगे लेकिन भारत सरकार और इन चार राज्यों की जनजातिय समाज का सीधा समन्ध है इन चानों राज्यों ने और भारत सरकार ने मिल करके इसको और नहीं उचायों पर ले जाना है उद्धिशा में भारत सरकार पुरी तरा कमिटेड है मैं फिर एक बार आप सबको बहुत बहुत सुप कामणाई दिता हूँ गोविन गुरू के स्री चरणों में प्रणाम करता हूँ उनकी धुनी से मिली हुई प्रेणा से आधिवासी समाज के कल्यान का संकल्प ले करके हम सभी निकले यही मेरी आप सबसे प्राशना है बहुत बहुत धन्यवाग